नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। SPN9news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश को लेकर। बता दें आपको कि बीते कुछ महीने पहले यहां नवंबर की अगर बात की जाए, नवंबर में मध्य प्रदेश का विधानसभा चुनाव था और 3 दिसंबर को मध्य प्रदेश के नतीजे आए थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत से यहां जीत देखने को मिली थी। हालांकि मध्य प्रदेश में भाजपा की जीत तो हो गई, लेकिन न जाने क्यों भारतीय जनता पार्टी के नेता नाराजगी की राह पर चल रहे हैं। बता दें आपको कि इस नाराजगी की राह पर सबसे पहला नंबर शिवराज सिंह चौहान, जो कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। दूसरा नंबर यहाँ देखा जाता है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, और अब यहाँ पर kailash vijayvargiya, हालांकि उनको यहाँ कैबिनेट विस्तार में एक मंत्रालय भी दिया था, लेकिन न जाने फिर भी क्यों वो नाराज है। बता दें आपको कि जब मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री की लिस्ट आई तो उसमें तमाम नाम थे, जिसमें से kailash vijayvargiya का भी नाम था। तो kailash vijayvargiya यहाँ ये सोचकर बैठ गए थे कि शायद इस बार सीएम की जो किस्मत खुलेगी वो उनके उनकी ही यहाँ पर किस्मत खुलती नजर आएगी और वो सीएम पद पर बैठते नजर आएंगे। लेकिन उस लिस्ट में जितने भी तमाम नाम थे, उन नामों में से यहाँ देखा गया कि एक भी चेहरा सीएम नहीं बना। यहाँ सीएम बने तो मोहन यादव बने, जो कि एक नया चेहरा थे। इसी के बाद यहाँ देखा गया कि एक तरफ शिवराज नाराज तो दूसरी तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया नाराज, और अब यहाँ देखा जा रहा है कि kailash vijayvargiya भी अब यहाँ नाराजगी जाहिर करते नजर आ रहे हैं। बता दें आपको कि kailash vijayvargiya मध्य प्रदेश में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उस जनसभा को संबोधित करने के दौरान उन्होंने यहाँ एक लाइन की अपने इस्तीफे को लेकर एक बात कही, जिसको लेकर अब यहाँ सियासी मायने निकाले जा रहे हैं कि kailash vijayvargiya अब राजनीति से संन्यास या फिर पार्टी से इस्तीफा देने की तैयारी कर रहे हैं। अगर पार्टी से इस्तीफा देते हैं तो क्या यहाँ पर यह मान लेना चाहिए कि वो कांग्रेस में जाने की तैयारी कर रहे हैं? क्योंकि अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश में जीतू पटवारी, जो कि कांग्रेस के नए अध्यक्ष, लगातार भाजपा नेताओं को साधने की कोशिश कर रहे हैं। उनमें शिवराज सिंह चौहान भी है। और यहाँ ये देखा गया कि लगातार जीतू पटवारी ने शिवराज का समर्थन किया। जीतू पटवारी चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द भाजपा के नेता हमारी पार्टी में आए। तो यहाँ पर ये देखना है कि लोकसभा चुनाव से पहले क्या मध्य प्रदेश में कोई बदलाव देखने को मिलेगा या नहीं। क्या कहना है आपका इस रिपोर्ट? कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और देखते रहिएगा SPN9news। धन्यवाद।